हेलो एबरीवन डिना केचन में आपका स्वागत है कैसे हो आप सभी आई हो पॉप अंथे हुआ हो इंद दिनों बाद आपरे लोग के साथ में कुछ शियर कर रहे हैं शेर तो हमने कुछ ऐसे किये थे आप लोग के साथ में लेकिन रेश्टी में शेर नहीं किये थी क्योंकि हम कुछ दिनों से घर में नहीं थी और हम गयते गेजमेंट सेरमनी ने तो इसलिए खुद की फोटोज थी वह आप लोगे शाहत में शेयर के थे जो हमारे पास थोड़ा जथा वह ने आपके शेयर में किया था आपके साथ में लेकिन आज हम वीडियो शेयर करें हैं ब्रेड बॉल्स की जो कि यह सभी का बहुत हो चोटा किसी को भी बना के खिला बहुत के लिए बनाती हूं तो सुचिए आप लोगे साथ में भी रेश भी शेयर करूं आज में इसे बनाने में बहुत कम समय लगता है और घर के रखे हुए समान से आप इसे बना सकते हैं तो इसे बनाने के लिए पहले उबले हुए आलो ले लिए थे उसको साइट करेंगे और इस तरीके से ब्राउन से ब्राउन पिर बढ़ाई ब्रार्ट में आपको आप कांए दब कम बहुत कम समय में बना त्यार कर सकते हैं वीडियो शूट करने मुझे 10 मिट लगे तो आप इसके आधा बना बता दूमे कि आधा समय लगे का आपको ऐसे बनाने में क्यों कि बहुत कम समय लगता है तो हम क्या करेंगे ना इस ब्रेट को चाहते हैं यह देख सकते इसे फेकेंगे नहीं इसे यूज कर सकते इसे अच्छा करेंगे इसमें अपने मन पसंद प्रिका स्था कर शेख सकते हैं उसके बाद धनिया पत्ता ले लेंगे और इस तरह सरे बाइक चाप कर देंगे थैंगे में तो इस ब्रेट करेंगे तो आप आपको बारिक चौप देख सकते हैं प्यास, दोहरीमीश, धनिया पता और टमाटर को बनाते हैं अगर आपको पता पसंद है तो आप इसमें और मसाले आट कर सकते हैं उबली हुए आलू में सारि सब्चिया जो हमने काट रखी हैं वो डाल देंगे नमक बहुत कम और दालने के बाद दाना को क्या करेंगे तेल में डालेंगे और रोष्ट करेंगे गरम तेल होता है तो फटा फट एक मिनट भी नहीं लगता है फटाक सी मुझ फल्य रोश्ट हो जाता है मुऊपली रोष्ड हो गया है तब cub 78 capable निकाल लेंगे यह देखिए इस तरीके सारी मुऊपली को भार निकाल लेंगे अब इसको करेंगे अब हम साइड में और चलते हैं इस ट्र Savekin ready कśli करेंगे तो जो हमने सब्सक्राइब करेंगे और इसको इस तरीके से मिक्स करेंगे अपने हाथ उसे इस टापिंग नब बहुत टेस्ट लगता है खाने में आप एक पर मिने तरीके से ट्राइब जरूर से करिएगा और यकिन मानिये सब्सक्राइब को बहुत पसंद आएंगे बड़ा हो चोटा हो सभी को बहुत पसंद आता है और सबसे आसान मुझे रेश्पी लगता है अगर कभी भी कम समय होता है चाहिए अचाना समार्या गेस्ट आ जाते हैं तो हम उन्हें भींगो दे आप अच्छे तरीके से दोनों हातों की हेल्प से पानी को निचोर दे उसके बीच में बहुत आसान कीसी हमारा ब्रेड बाल्स बनके त्यार हो जाता है और यह सब चीजों को इस तरीके से बनाते हुए साइट करेंगे और यह देखिए इस तरीके से क्या करेंगे पानी डालना है उसको पानी को निचोड देना है उसको जो ख़ाने आलु के श्टपेंग डालना है और क्वान से सील कर देना है और यह देखिए इस तरीके से अभी इस ऐसा करते जरते हैं अभी इस तर्य कहां और ने साथ hebben त Hi तो यह देखिए बॉल्स हमारे रेडी हो गया है अभी चलते हैं गर्मा गरम तेल में डालके फ्राइब करते हैं फ्राइब करने में एक दो मिनित लगेंगे फटा-फटी फ्राइब हो जाता है तो तेल गरम हो जाए उसके वाज में आप डाल दे इस तरीके से सारे बॉल्स को बारी-बारी से आप लोगों को आज की रेष्मारी पसंद आई होंगी तो पसंद आंतो लाइग करें हमारे जूंक को सब्सक्राइब और अपने दोश्थों के साफ़ से जरूर से करें और एक बार मेरे तरीके से यह ब्रेड़ बॉल्स जरूरूर कॉरे करें चाए के साथ किसी चीज़ के साथ आप इसे निजुआ कर सकते हैं बहुत बहुत अच्छा लगता है और बहुत ही टेस्टी लगता है आप इसे अपने बच्चों के लच बॉक्स पहले सकते हैं उन्हीं बहुत तरफ हमारा यह गोल्डन हो गया है कलर आगया है यह देख सकते हैं तो बस इस तरीके से प्लाटे आप इस तरीके से गोल्डन रोश्ट कर लें तो उमीद है कि आप लोग जुरू से ट्राइ करिएगा इस रेसीपी को बनाना तो बहुत ही असान है हमने बहुत सिंपल तरीका बताया भी बनाना और आप इसे कम से कम समय में बना के त्यार भी कर सकते हैं कम समान से बना के त्यार कर सकते हैं और खाने में तुसकी जवावी नहीं इतना टेश्टी लगता है यह खाने में तो यह देखिए इस तरीके से हम क्या करेंगे सारे पॉल्स को इस तरीके से हमने ब्रेड बॉल्स त्यार है हरी चिटनी भी हमने रखे और साथ में केचप भी रखे हैं इसे जो पसंद है वो खा सकता है इसे ट्राइकर सकता है और यह देखें तो आप लोग से हम नई वीडियो में नई रेसीपी के साथ फिर मिलेंगे तब तक आप लोग इसे बनाए और इं है